नमस्कार जोती स्वास्तू और उपाई के चैनल में आपका स्वागत हैं बात करेंगे देनिक राशी फल की तो आज 21 मार्श 2023 है दिन मंगलवार है मेश राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा इसके विश्टर चर्चा की जाएगी आज कहां सावधानिया रखनी है और किस कारे को करने से आज बचना है आज अमावश्य तिति रहेगी रातरी दस बच के बाउन मिनिट तक तो आज पूरे दिन अमावश्या है और चंद्रमा आज सुबग 11 बच के सताउन मिनिट तक यानि कि करीब करीब 12 बचे तक कुम्ब में रहेगा जो कि आपके आए का आज कोई बी शुब करना चाते हैं तो उसके लिए आप रावकाल का विश्या करके क्याल रखें आज का रावकाल तीन बचे से लेके साड़े चार बचे तक है तो कोई भी शुब कारे तीन से लेके साड़े चार बचे तक नहीं करें नहीं कोई आप इन्वेस्टमेंट करें क्योंकि इन्वेस्टमेंट के लिए भी ये चंदर्मा फेबरेबल नहीं है ये खर्चे का चंदर्मा है और खर्चे के चंदर्मा के अंदर सकते हैं अभी जीत मूरत है इसमाप कोई भी शुब कारे कर सकते हैं यह 11 के 40-40 पर शुरू होएगा जो 12.30 मिनेट तक यानि कि 11.40 से 12.30 तक का टाइम है इस समय आपको भी शुप कारे कर सकते हैं यह दोपेर का टाइम होता है यह शुप होता है वेनेजडे के अलावा तो अकल भी शुप टाइम रहेगा 11.40 से 12.30 तक का इस समय आपको भी शुप कारे करेंगे तो एक तो सूर्य उस समय अपने प भागे वैसे तो कल अमावस्य तितियु को भी शुपकार्य करने से मना किया जाता है आज का अगर में श्राशी वालों का देखें कि पूरा दिन कैसा जाएगा तो दो इस्तों में बटा हुआ है गोचर में चंद्रमा स्टार्टिंग में लाब बाव में चलेंगे और वो गुरू की नक्षेतर में चलेंगे गुरु के नक्षेत्र में चंद्रमा आने से आप उर्जा से बरिवे रहेंगे आज आपका उर्जा का इस्तर अन्य दिनों से कफि अच्छा रहेगा पॉजिटीव भी रहेगा और आप में आत्मी विश्वास भी आपका पूरी तरह से बना रहेगा ऐसा नहीं कि आत्मी विश्वास के चलते सारे कारे कर देंगे कैसा भी खटिन कारे हो यह कैसा ही डेली रूटीन का कारे हो हर कारे आप आत्वी विश्वास से कम समय में अच्छी तरह से अच्छी कुशलता के साथ उस कर देंगे ऑफिस में हो या कहीं पर भी हो आज आप सभी जेगे चाहे आपको सबी लोग आज सयूग करेंगे जहां भी रहेंगे अगर घर में रहेंगे तो परिचन सयूग करेंगे मातापिता सयूग करेंगे वर्क प्लेस पे रहेंगे तो अधिनिस्त करमचरी सयूग करेंगे आपको ध्यान किस चीज का रखना है आज बहुत ज़्यादा ध्यान रखना आपको इस चीज का वरना आपका बना बनाया काम बिगड़ सकता है वह यह कि अपनी वाणी पर सेम रखना है अपनी वाणी से आज किसी का आत्मे सम्मान को ठेश ने पहुचा है क्योंकि आज आपका आत्मी विश्वास बहुत चरम पे यह यह कहें कि किसी के साथ दुरू वेवार ने करें सभी के साथ विनम्रता से और सौम्मेता से प्रस्तुत हो जैसा कि आपका नेचर है विनम्र बने रहने का डाउन टूर्थ रहने का तो उसी टाइप से बने रहे और सौम्मेता रखें अपने वेवार के अंदर आपके से चीज को समझे और धेरे से आगे बढ़ें सबका सयोग सयोग ले और सबको सयोग दे सयोग अगर आपको कोई करता तो आप उसको सम्मान अबस्य दे आप आज जो भी कारे करेंगे वो अपने आप ही कारे आपके होते चले जाएंगे कि कि आपको सहयोग सब तरब से मिल रहा है वयपारी लोग हैं वयपारी लोगों के आज लिए आज लाप का दिन है आज वो लाप कमा लेंगे परंतु जैसे 12 बज़े के बाद चंद्रमा बदलेगा वर्क प्लेस पे वयपारीयों के विवाद के इस्तिति का जनम हो जाएगा तो इतना बुरा दिन आपके लिए नहीं है प्लानिंग बना के आप कोई भी कारे करेंगे तो आपके प्लानिंग के इसाब से सबी कारे अपने आप होईंगे क्योंकि सहयोग आज हर तरह से मिल रहा है परीजन भी आपके मददगार है दामपेते जीवन की बात करें तो दामप करें बलकि जिवन साती के साथ सम्मान से पेशाएं और उसके भावनाओं की कद्र करें लव लाइफ की बात करें तो आज की लव लाइफ जो भी लव एंड रिलेशन्शिप में है उनकी लव लाइफ ठीक है कोई नय प्रेम प्रसंग अगर आप स्टार्ट करना चाहरे हैं जैर्टियों के लिए मैनत वड़ा देना है परन्तु म Яनत से नको बढ़ spins मिलती है दिख रही है जो लोग नर्सिंग से संबंधित मेडिकल से संबंधित दवाों से sepertiенных या किसी आज अगर आपको यात्रा करना चाहते हैं तो यात्रा में विश्य सावधानी रखें और साथ ही अपने कुरोथ पेनी इंटर्ण रखें और जल्द वाजी से भी आपको यात्रा में बचना चाहिए अब बात करते हैं आज की उपाई की तो उपाई के रूप में मेश्राशी वालों के लिए आजीवन ही की उपाय होता है अनुमान चले सके पाठ करना यह सबसे बढ़िया और सबसे सार्तक और शिग्र फल्दाई उपाय है अनुमान अरातना से आप जुड़े रहें वैसे आज के ग्रहें गुचर के साब से आप गणिश पूजा करते हैं गणिश सतर किसी भी मंद्र का जाप करते हैं तो आपके लिए शेष्ट रहेगा इससे आपको राऊ के तुस परिणाम भुगतने नहीं पड़ेंगे आज का शुब रंग ब्राउन है और डार्क येलो भी आप आज पहन सकते हैं कुल मिला के आपका दिन शेष्ट जा रहा है अमावस्य तिति के तिति को कोई भी शुब कारे करने से पहले हमको दस बार सोचना चाहिए मेरा ये पर्सनल अनुब हुए तो इसके साब से भी आप चल सकते हैं बाकि आपका जीवन सुकी समरतिशाली एश्वर एमान बने इसी शुब का आमना के साथ धन्यवाद